बच्चों हम जानते हैं कि समतल दर्पण में प्रतिविम का आकार वस्तु के आकार के बराबरी होता है लेकिन जब हम गोलिये दर्पण में देखें तो प्रतिविम का आकार वो डिपेंड करता है कि वस्तु दर्पण से कितने दूरी पर रखा है कहां परस्थेत है जिसके कार हो तो प्रतिविम की लंबाई और वस्तू की लंबाई के अनुपात को हम कहते रेखेक अवर्धन यानि की linear magnification यदि हम linear magnification को दर्शाते हैं M से तो linear magnification का formula हुआ M बराबर प्रतिविम की लंबाई अपन वस्तू की लंबाई प्रतिविम की लंबाई को हम दर्शाते हैं I से और वस्तू की लंबाई को दर्शाते हैं O से यानि कि M बराबर होगा I upon O और इससे पहले जब हमने दरपन सूत्र ग्याद किया वहां पर हमने एक समीकरन लिखा था AB upon A dash B dash is equal to PB upon PB जहां AB बस्तू की लंबाई थी और A dash B dash प्रतिविम की लंबाई वैसे ही PB यानि कि दुरू से बस्तू की दूरी थी और PB dash प्रतिविम की दूरू से दूरी थी अब इस समीकरन को मैं reverse करूँ यानि कि A dash B dash upon AB is equal to PB dash upon PB लिखो तो यहां पर जो A dash B dash है वो क्या है प्रतिविम की लंबाई और AB क्या है वस्तू की लंबाई तो इस प्रकार रैखिक आवर्धन का फॉर्मूला बन जाएगा M बराबर प्रतिविम की लंबाई अपन वस्तू की लंबाई equal to यह और किसके बराबर होगी यह तुमने लंबाई की टम्स में निकाला यहीं दूरी के टम्स में क्या बन जाती है प्रतिविम की दूरू से दूरी अपन वस्तू की दूरू से दूरी इस प्रकार जो रैखिक आवर्धन का फॉर्मूला होता है वोगा M बराबर प्रतिविम की लंबाई अपॉन वस्तु की लंबाई बराबर प्रतिविम की दूरी अपॉन वस्तु की दूरी अब इस फॉर्मुले को हम दोनों ही दरपण के लिए देखते हैं अफ्तल और उत्तल यदि हम अफ्तल दरपण के लिए देखे तो इसमें दो प्रकार के प्रतिविम बनते हैं इसमें वास्तविक भी बनता है और आभासी भी बनता है यदि वास्तविक प्रतिविम का निर्माण हो रहा है तो यह दरपण के सामने ही बनेगा और यह उल्टा बनेगा इस कंडिशन में हम जो वस्तु की लंबाई है उसको तो धनात्म की लेंगे क्योंकि वह सदय मुक्ष क ही वोगा लमवड लेकिन जो प्रतिविम है उल्टा बन रहा है तो प्रतिविम कि लंबाई को हम लेंगे लिंगे माइनस और ऑट करें तो धरूष से जो वस्तु की दोरी होगी यूं से और से प्रतिविम की दोरी ये भी रिनात्मक होगी क्योंकि जो प्रतिभीम है वो दरपण के सामने ही बनेगा तो इस कंडिशन में रैखी कावर्धन का फॉर्मुला हो जाएगा एम बराबर माइनस आई अपॉन ओ एकुवल टो माइनस वी अपॉन यू और माइनस मैनस न काटने पर हम को मिलेगा एम बराबर आई अपॉन यू बराबर माइनस वी अपॉन यू लेकिन यदि अभासी प्रतिभीम बन रहा है तो अभासी प्रतिभीम दरपण के पीछे बनेगा और यह सीधा बनेगा तो उस कंडिशन में हम जो प्रतिविम की दूरी है उसको भी धनात्मक लेंगे और प्रतिविम की लंबाई है उसको भी धनात्मक लेंगे तो फॉर्मुला बन जाएगा M बराबर I upon O equal to V धनात्मक लें आमने और वस्तु की दूरी तो सदाय भी धनात्मक की होती है तो माइनस U इस प्रकार दोनों ही कंडिशन में चाहे प्रतिविम वास्तविक बने या भासी फॉर्मुला सेम है M बराबर I upon O equal to minus V upon U अब हम उत्तल दरपन की बात करते हैं उत्तल उत्तल दरपन में प्रतिविम कैसे बनते हैं अभासी तो इस कंडिशन में भी फॉर्मुला हो जाएगा M बराबर I upon O equal to V upon minus U और हम लिख सकते हैं M बराबर I upon O equal to minus V upon U यानि रखे का वर्धन का फॉर्मुला उत्तल दरपन अवत्तल दरपन चाहे वो अभासी प्रतिविम हो यह सभी स्थिती में सत्य हैं अब इस रैखिक आवर्धन के फॉर्मुले को हम यू और वी के टम्स में देखते हैं क्योंकि बोर्ड एक्जाम में या फिर कॉम्टिटिव एक्जाम में इस प्रकार के आंकिक प्रशना आते हैं जिसमें रैखिक आवर्धन आपको ग्याद कर देखें तो सबसे पहले हम दर्पन का सूत्र लेते हैं दर्पन के सूत्र के अनुसार वन अपॉन एफ एक्वल टू वन अपॉन यू प्लस वन अपॉन वी दोनों पक्ष्यों का वी से गुणा करने पर हमको प्राप्त होगा वी अपॉन एक्वल टू वी अपॉन यू प्ल वण माइनस V अप़ॉन F यहां से हम देखें, तो माइनस V अप़ॉन U यह भी राखी का वरधन का फॉर्मुला है तो हम इसके स्थान पर लिख देंगे M तो M बराबर हमें मिलेगा वण माइनस V अप़ॉन F और LC हम लेने पर प्राप्ट होगा M बराबर F-V upon F अब इसी फॉर्मुले को U के टर्म्स में लिखते हैं दरपन सूत्रे से स्टार्ट करेंगे 1 upon F equal to 1 upon U plus 1 upon V अब दोनों पक्षों का U से गुणा कर देते हैं पहले वाले कंडिशन में आमने V से गुणा किया था अब U से गुणा करेंगे तो हमें अप्राप्त होगा U upon F equal to 1 plus U upon V फिर से पक्षानतर करते हैं तो हमें मिलेगा minus U upon V equal to 1 minus U upon F LCM ले लेते हैं यहां पर राइट साइड में तो हमें मिलेगा minus U upon V equal to F minus U upon F अब जो आवर्धन का फॉर्मुला होता है वो minus V upon U है तो इस समी करण का व्योद करम लेंगे व्योद करम लेने पर मिलेगा minus V upon U equal to F upon F minus U और minus V upon U होता है राइखेक आवर्धन यानि की M तो इस प्रकार राइखेक आवर्धन का फॉर्मुला बन जाता है M बराबर F upon F minus U ये दोनों ही फॉर्मुले अलग-अलग स्थिती में स्तमाल किये जाते हैं अब हम विबिन प्रकार के दरपणों में जो प्रतिविंब की प्रकृती होती है उसकी अधार पर उनका उपियोग देखते हैं हैं तो सबसे पहले समतल दरपण समतल दरपण प्रतिविंब कैसे बनते यह वस्तु के बराबर होता है और सीधा होता है यह अभभावर सिधा बने है जम रोच करते हैं बिल्कुल सало अपना चेरा देखने के लिए तैयार होने के लिए तो इसका उफ्योगं तेबल में किया जाता है कि साथ ही संतल्डरपण को उफ्योग विबिन अप्रकार के उपकरणों में भी कर सकते हैं जहां पर प्रकाश की किरण को मोड़ना हो जैसे कि पैरिस्कोप जिससे कि हम प्रकाश की किरण को मोड़ कर पानी के नीचे बैट के भी पानी के ऊपर सता की चीजों को भी आसानी से देख सकते हैं अफ्तल दर्पण का उप्योग कहा कहा किया जाता है अफ्तल दर्पण में प्रतिविम में कैसा बनता है इसमें वास्तविक भी बन सकता है और अभासी भी बनता है जब वास्तविक बनता है तो ये प्रतिविम उल्टा बनेगा और जब अभासी बनेगा तो ये प्रतिविम सी कि दाड़ी बनाने के लिए जब हम अपने फेस को दरपण के इतने पास लाते हैं कि हमारा पेस दुरूफ और दरपण के फोकस दूरी के बीच में हो तो उस कंडिशन में यहां पर बनने वाला प्रतिभीम अभासी होगा और वस्तू से बड़ा होगा यानि कि जो दाड़ी ब देखे हो कि जब चैक अप कराने चाहते हैं तो इक इतनी बड़ी सी पाई प्रति जिसमें छोटा सा मिरर लगा होता है उसको चेहरे के अंदर मुग के अंदर गुसा गुसा के वह दातों के स्थिती देखते हैं कि दात कहां पर टूटे हुए ठीक है कहां कीड़ा लगा हु क्योंकि यह प्रतिबे माफासी होगा तो दात बड़े बड़े और इस पश्च नजर आते हैं कि जिससे की देंटिस्ट आसानी से आपके दातों का ट्रेटमेंट कर पाते हैं वैसे आप डॉक्टर को देखे होगे जो एंटी स्पेशलिस्ट रहते हैं आपने देखा होगो और उसे पर एक पत्ती टयब की बांद हे रहते और उसी या पर एक मिरर लगा हुँ रहता है और वह आपको अपने सामने बठा लेते हैं ज Animation प्रकाश रोत आपके पीछे से आती होई होती है और वह आपके गले को यह नाक का यह का छेक म अ एक अब करते हुए है ऊस सम iह ज तो उस पर टकराने वाली सारी किरने एक जगा फोकस हो जाती है और वह उस अंग को अच्छे से देख पाते हैं जहां पर उनको प्रकास डालकर देखना होता है to solar cooker solar cooker में भी एक mirror लगा होता है जिसे की सूरी के प्रकास को मोड़ कर हम उस कुकर के अंदर डालते हैं सूरी की प्रकास को मोडने के साथ उस प्रकास को एक जग़ कनवर्ज ये इक अठा भी करना होता है तो हम वहाँ पे इस्तवाल करते हैं अवतल दरपन का ताकि siri कि रने एक जग़ कनवर्ज हो जाए जहां पर solar कि अंदर पात्र रखा हुआ जिसमें खाना रखा हुआ है नेक्स्ट है सर्च लाइट यह गाड़ी की हैड लाइट सर्च लाइट में भी हम सारे प्रकाश को एक जगा केंद्रित करना चाहते हैं क्योंकि जिस जगे पर प्रकाश पड़े वो जगा अच्छे से ब्राइट हो जाए वैसे ही जो गाड़ी की हैड लाइट रहती हम भी चाहते हैं कि बहुत दूरी तक उसका प्रकाश गमन कर सके और केंद्रित हो सके उस कंडिशन में लगाया जाता है अफ्तल दर्पन क्योंकि आफ्तल दर्पन भी सारी किरणों को करता है और एक जोगा फोकस करता है इ अब उत्तल दर्पन की उप्योग देखते हैं उत्तल दर्पन में किस प्रकार का प्रतिमीं मनता है अभासी सीधा और वस्तु के साइज से कम तो इसका उप्योग हम करते हैं सडक में लगे हुए खंबो वाली लाइट में जो सडक में खंबे लगे होते हैं उसके अंदर जो उसमें जो लाइट लगा होता है उसके पीछे जो मिरर होता है वो उत्तल दर्पन होता है जिससे कि सारी किरिने उससे टकराने के बाद फैल जाएं और फैल जाएंगे तो व बहुत दूर तक उजाला हो सकता है इस उत्तल दरपन का सित्माल किया जाता है स्कूटर कार बस आधी में जो सामने मिरर लगे होते हैं यह सारे मिरर उत्तल दरपन ही होते हैं इससे प्रतिविम्व की प्रकृति तो मैंने बताई तो इसमें जो प्रतिविम्व छोटा और सीध बनेगा उसका फायदा यह है कि हम पीछे के एरिया ज्यादा कवर कर सकेंगे पीछे बहुत सारी वहाने आ रही है जिनका प्रतिविम आसानी से स्पस्ट रूप से इस मेरर में बन जाएगा और हम बहुत ज्यादा व्यूफ कवर कर सकते हैं अगर मान लीजिए इसके जगह समतल दरपन लगा दिया जाता तो क्या होता वस्तू का आकार बिल्कुल बराबर बनता प्रतिविम तो सीधा ही दिखता लेकिन बराबर होने के कारण यह ज्यादा ही कवर नहीं कर सकता पीछे से मालों ट्रक आरी हो तो आपके सामने केवल ट्रक का सामने का हिससे दिखेगा उसके आजू-बाजू क्या है कहां पर वो ट्रक इस्तित है यह आप अनुमान नहीं लगा सकेंगे तो व्यूफ को बढ़ाने के लिए उत्तल दरपन लगा जाता है वैसे ही जो अन्धा मोड होता है पहाडों में या फिर ऐसी जगों पर जहां पर बहुत घने जंगलों और वहां पर हम पीछे के मोड को नहीं देख पा रहे हैं तो उस मोड को व्यूफ करने के लिए भी टर्निंग में हम इस्तमाल करते हैं उत्तल दरपन का क्योंकि यहां पर जो अंध मोड के उस पार जो चीजे हैं वो बिल्कुल क्लियरले स्पस्ट हो जाए यहां पर सीधी दीखेंगे चीजें और छोटी दीखेंगे जिसकी कारण ज्यादा व्यू कवर हो सकेगा और आसानी से उस अंध मोड को पार कर लिया जा सकता है